प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं क्रिया के बारे में। क्रिया क्या होती है देखिए, क्रिया का अर्थ होता है करना अथवा काम करना। परिभाषा परिभाषा के अंदर देखिए, जिस शब्द से किसी कार्य के करने या होने का बोध होता है उसे क्रिया कहते हैं। जैसे उठना, बैठना, लिखना, पढ़ना, आना, जाना, खाना आदि। क्रिया के भेद, क्रिया के देखिए अलग अलग भेद होते हैं, उनमें से होता है अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, संयुक्त क्रिया, मुख्य क्रिया, सहायक क्रिया, संयोजी क्रिया और रंजक क्रिया। देखिए अकर्मक क्रिया क्या होती है? वे क्रिया जिससे कर्म की आवश्यकता नहीं होती है, अकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे हंसना, है ना, है ना, सोना, बैठना आदि। इसी तरह से हम बात कर रहे हैं दूसरी, इसके अंदर देखिए सकर्मक क्रिया क्या होती है? वे क्रियाएं जिन्हें कर्म की आवश्यकता होती है सकर्मक क्रिया कहलाती है, जैसे पढ़ना, लिखना, कहना आदि। प्रेरणार्थक क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया देखिए वह क्रिया जिसमें कर्ता स्वयं कर्म न करके किसी अन्य से कर्म कार्य करवाता है उसे प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। कर्ता प्रेरणा देकर के कार्य करवाता है, जैसे पढ़वाना, लिखवाना, बनवाना आदि। माँ बच्ची से चाय बनवाती है, अध्यापक छात्र से पाठ पढ़वाता है, है ना, राम श्याम से पत्र लिखवाता है। इस तरह के जो शब्द आते हैं, इस तरह की जो क्रियाएं होती है वो प्रेरणार्थ क्रिया कहलाती है। अगले वीडियो के अंदर हम बात करेंगे अगली क्रियाओं के बारे में, और इस वीडियो में आज हम इतना ही पढ़ेंगे, अगले में हम बात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।